हाई फोक्स, तो ये वीडियो के अंदर दो कंपनीज के जो रिजल्ट्स है वो डिस्कस करेंगे एफ वाई ट्वेंटी फाइव के क्यू टू के रिजल्ट्स। पहली जो कंपनी है उसका नाम है H D F C A M C. H D F C A M C के भी बड़े सुपर रिजल्ट्स आए। अगर आप देखोगे तो एच डी एफ सी के जो रेवेन्यूज़ है ए एम सी के वो कुछ फोर्टी परसेंट से इंक्रीज़ हुआ है और इनका जो प्रॉफिट आफ्टर टैक्स है वो कुछ थर्टी टू परसेंट से जो है आपको इंक्रीज़ देखने मिला है। H D F C A M C इतना बड़ा बेस होते हुए भी ये पेस पे ग्रो कर रही है, ये मुझे बड़ा अट्रैक्टिव लगता है। रेवेन्यूज़ थर्टी एट परसेंट से ग्रो हुआ है ईयर ऑन ईयर और आपका प्रॉफिट आफ्टर टैक्स जो है अगर आप नोटिस करोगे तो थर्टी टू परसेंट से ग्रो हुआ है। मतलब ओवर एंड ऑल जो ये कंपनी है वो फोर्टी परसेंट का ग्रोथ तो दिखाई रही है। इसके पहले भी इन्होंने कुछ थर्टी फाइव परसेंट से ग्रो किया था क्यू वन के अंदर। तो ईयर ऑन ईयर इस कंपनी के अंदर हमें रेवेन्यूज़ के अंदर ग्रोथ देखने मिल रही है क्योंकि इंडस्ट्री भी ग्रो हो रही है। अगर आप कैपिटल मार्केट्स का देखोगे तो कैपिटल मार्केट वाली सारी कंपनी जो है बड़ा अच्छा परफॉर्म कर रही है। बी इट आपका H D F C A M C हो गया, आपका निपॉन ए एम सी हो गया, आपका एंजल वन हो गया। ब्रोकरेज बिजनेस की बात करें तो मोतीलाल ओसवाल की बात करें तो वेल्थ मैनेजमेंट बिजनेस और ब्रोकरेज बिजनेस जो कि दोनों के अंदर आता है वो भी अच्छा परफॉर्म कर रही है। इसके साथ साथ आपका एक और वेल्थ मैनेजमेंट बिजनेस के अंदर नुवामा वेल्थ मैनेजमेंट हो गया या फिर वेल्थ फर्स्ट वेल्थ मैनेजमेंट हो गया, वेल्थ फर्स्ट पोर्टफोलियो मैनेजर्स, वो भी बड़ा अच्छा परफॉर्म कर रही है। तो पूरा सेक्टर ही अच्छा परफॉर्म कर रहा है, तो इसलिए सारी कंपनी जो है आप इंडिविजुअल परफॉर्मेंस देखोगे तो वो भी अच्छे चल रहा है। बट एक और चीज़ है कि आपकी जो कैपिटल मार्केट वाला जो सेगमेंट है वो पूरा साइक्लिकल सेगमेंट है। तो अगर बाई चांस ऐसा हो जाता है कि बुल मार्केट आ जाता है तो लोगों के जो सेविंग्स है ऑटोमेटिक वो मार्केट के अंदर जाना चालू हो जाते हैं। और इन केस अगर बेयर मार्केट आ जाता है वर्स्ट केस के अंदर, जो कि मुझे ऐसे पर्सनली लगता नहीं है, ट्वेंटी थर्टी तक तो इंडिया जो है बुल मार्केट के अंदर ही चलेगा। थोड़ा बहुत मार्केट के अंदर जो है वो फ्लक्चुएशंस वगैरह होता रहेगा, बट मुझे ऐसे पर्सनली लगता है कि ट्वेंटी थर्टी या उसके आगे भी इंडिया जो है वो बुल मार्केट के अंदर ही चलेगा। और ये जो है इंडिया के मैक्सिमम ग्रोथ वाले ईयर्स रहेंगे। और सारी कंपनीज जिस तरीके से नंबर्स रिपोर्ट कर रही है, सारी कंपनीज के मैनेजमेंट ने जिस तरीके से गाइडेंस देके रखा है, मुझे तो ऐसे ही लगता है। बट अगर हम इसकी बात करें, आपके कैपिटल मार्केट के सेगमेंट की बात करें, तो लोगों की जो सेविंग्स है वो भी डाइवर्ट होते जा रही है। अगर आप देखोगे तो लोग जो है पहले एफडी के अंदर इन्वेस्ट करते थे, गोल्ड वगैरह के अंदर इन्वेस्ट करके रखते थे, दूसरे मेटल्स के अंदर इन्वेस्ट करते थे। बट आजकल मैंने देखा है कि इक्विटी का जो होल्डिंग है लोगों का वो इंक्रीज होते जा रहा है। लोग अपनी सेविंग्स के कुछ पोर्शन जो है वो इक्विटी के लिए भी एलोकेट कर रहे हैं। अब ये क्यों कर रहे हैं? क्योंकि इक्विटी के अंदर जो है लोगों को रिटर्न्स देखने मिल रहे हैं। लोग जो है म्यूचुअल फंड एस I Ps भी कर रहे हैं। अगर आप पूरे इंडस्ट्री का एस I P inflow देखोगे तो एस I P inflow जो है वो कॉन्स्टेंटली इंक्रीज होते जा रहा है फोर्टी फिफ्टी परसेंट पे ईयर ऑन ईयर अगर आप देखोगे तो। S I P A U M अगर आप ट्वेंटी थ्री देखोगे सितंबर ट्वेंटी थ्री का तो सेवेंटी वन था और आज के डेट पे जो है नाइन्टी एट पॉइंट सेवन पे आ चुका है। मतलब फोर्टी परसेंट के आसपास का जो है इंक्रीज देखने मिला है एस I P inflow के अंदर। फिर आप इंडिविजुअल मंथली एवरेज एयूएम देखोगे एसेट्स का तो इक्विटी का जो शेयर है वो कॉन्स्टेंटली इंक्रीज होते जा रहा है और नॉन इक्विटी का जो शेयर है वो मोर और लेस स्टेबल है, बट इक्विटी का शेयर जो है वो इंक्रीज होते जा रहा है, वो हमें देखने मिल रहा है। और फिर H D F C A M C के नंबर्स की बात करें तो अगर आप इनका एयूएम देखोगे तो एयूएम के अंदर फोर्टी फाइव परसेंट की ग्रोथ आई है और क्लोजिंग एयूएम के अंदर कुछ फोर्टी सेवन परसेंट की ग्रोथ आई है। फिर उसके बाद अगर आप इनके ई टी एफ के ई टी एफ का देखोगे तो टोटल एयूएम और ई टी एफ की बात करें, मतलब अगर आप इनका एक्टिवली मैनेज्ड इक्विटी वाला ओरिएंटेड एयूएम देखोगे तो 63% का ग्रोथ देखने मिला है। टोटल एयूएम एक्स ईटीएफ जो है वो उसके अंदर 45% की ग्रोथ है और क्लोजिंग एयूएम के अंदर 47% की ग्रोथ है। फिर उसके बाद अगर आप देखोगे डेट एयूएम के अंदर, तो डेट एयूएम के अंदर ज़्यादा अच्छा खासा ग्रोथ हमें देखने नहीं मिल रहा है। इंडिया के अंदर अब तक डेट मार्केट की जो है लोगों के अंदर अवेयरनेस नहीं है, बट जैसे म्यूचुअल फंड का कैंपेन चल रहा था, म्यूचुअल फंड सही है, उसी तरीके से अब बहुत सारी कंपनीज प्लान कर रही है। मैंने कुछ कंपनीज के कॉन कॉल्स के अंदर पढ़ा है कि ये लोग स्टार्ट करने वाले डेट सही है। अब ये स्टार्ट तो करेंगे, अवेयरनेस तो बिल्डअप करेंगे, बट डेट मुझे नहीं लगता लोग इतना पर्सनली, मुझे ऐसे पर्सनली नहीं लगता है कि लोग डेट की तरफ इंक्लाइन हो गए, क्योंकि डेट के लिए आपको रिसर्च वगैरह भी ज़्यादा करना पड़ता है। उसके लिए आपको, चलो ठीक है आप म्यूचुअल फंड्स के अंदर इन्वेस्ट कर रहे हो तो, बट डेट के अंदर आपको रिटर्न भी कम मिलता है और लोगों को आजकल जो है लोगों के रिस्क लेने की एपेटाइट जो है उसके अंदर मुझे इंक्रीज देखने मिल रहा है। अब मैं बहुत स्मॉल सैम्पल साइज़ को कंसिडर करके बोल रहा हूँ, ये ऐसा नहीं है कि मैं ओवरऑल लोगों की बात कर रहा हूँ, बट मैंने ऐसे पर्सनली नोटिस किया है कि लोगों का आजकल क्या हो गया है, रिस्क लेने का पर्सपेक्टिव चेंज हो गया है, क्योंकि सारा बुल मार्केट चल रहा है, रिटर्न्स बड़े अच्छे मिल रहे हैं, आप कहीं भी पैसे डाल दो रिटर्न्स देखने मिल रहा है, तो लोगों को जो है वो रिटर्न देखने की आदत हो चुकी है। बहुत से लोगों ने अब तक बेयर मार्केट देखा ही नहीं है, जो जो मार्केट के अंदर अभी अभी एंटर हुए। तो इसलिए मुझे ऐसा लगता है कि डेट के अंदर पर्सनली डेट एयूएम के अंदर ग्रोथ नहीं आ रही है और लोग जो है डेट को प्रेफर भी नहीं कर रहे, वो इक्विटी को प्रेफर कर रहे हैं। इसलिए आप कोई भी एसआईपी वाली कंपनी देख लो, आपकी एसेट मैनेजमेंट कंपनी या कोई भी दूसरी ब्रोकरेज कंपनी, कैपिटल मार्केट वाली कंपनी, मैक्सिमम इनफ्लो जो है इक्विटी के अंदर ही देखने मिलेगा। इक्विटी इनफ्लो जो है बहुत ज़्यादा है। वेल्थ फर्स्ट के पोर्टफोलियो मैनेजर्स के, वेल्थ फर्स्ट पोर्टफोलियो मैनेजर्स के अंदर भी मैंने देखा था कि उनके कौन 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 नहीं, उनके इन्वेस्टर्स पीपीटी के अंदर उन्होंने बताया था कि इक्विटी इन्फ्लोज बहुत ज़्यादा है एज कंपेयर टू आपका डेट वगैरह बाकी इन्फ्लोज देखोगे तो। तो डेट इन्फ्लो मुझे नहीं लगता इतना अच्छा परफॉर्म करेगा। लिक्विड एयूएम के अंदर इसे ग्रोथ, इस बार ग्रोथ देखने मिली है Q2 के अंदर, बट Q1 के अंदर जो है लिक्विड एयूएम के अंदर डी ग्रोथ थी। लिक्विड एयूएम का भी वही डेट वाला जो सीन था वही सीन है, बट आप नोटिस करोगे तो इक्विटी का जो एयूएम है वो इंक्रीज होते जा रहा है। बट अगर आप इंडिविजुअल इन्वेस्टर्स की बात करो, उनके अकाउंट्स की बात करो, तो उसके अंदर जो है 53% का ईयर ऑन ईयर का इंक्रीज देखने मिला है हमें। और अगर आप इंडिविजुअल मंथली एवरेज एयूएम की बात करोगे तो उसमें 51% का इंक्रीज देखने मिला है। तो इस तरीके से सारी कैपिटल मार्केट वाली जो कंपनीज है वो बेटर परफॉर्म कर रही है। और अभी HDFC AMC जैसी जो कंपनी होती है, HDFC AMC, Nippon AMC, इनके एक्सपेंस भी बहुत सारे होते हैं, तो इसकी वजह से इन्हें जो है ऑपरेटिंग लेवरेज इस कंपनी को जो है वो मिल नहीं रहा है, क्योंकि अभी इन्होंने नए फंड्स लेकर आए थे एचडीएफसी ने, तो कुछ 280 260 एम्प्लॉयज़ भी हायर किए अभी रिसेंटली HDFC AMC ने। और अगर आपको HDFC AMC का जो है डिटेल्ड एनालिसिस चाहिए तो वो आपको वीडियो के एंड में मिल जाएगा, डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा लिंक, तो वो आप जाके चेक कर लेना, या फिर आप सीधा चैनल पे जाके भी चेकआउट कर सकते हो। पूरा HDFC AMC का जो है हमने डिटेल्ड वीडियो बना के रखा है, HDFC और निपॉन को कंपेयर किया है, 20 मिनट्स के आसपास कुछ वीडियो है। दूसरी कंपनी का डिस्कशन करें, दूसरी कंपनी के जो रिजल्ट्स आए हैं वो है गोपाल स्नैक्स। अब गोपाल स्नैक्स के वही ठीक ठाक रिजल्ट्स आए।
अगर हम गोपाल स्नैक्स के बिजनेस मॉडल की बात करें तो ये जो है स्नैकिंग बिजनेस के अंदर है। एफएमसीजी कंपनी मैं बोलूँगा इसे, काइंड ऑफ एफएमसीजी कंपनी है। छोटा सा मार्केट कैप है इस कंपनी का, 5000 के आसपास जो है कंपनी का मार्केट कैप है। अब कंपनी को मैं कुछ 3-4 क्वार्टर से ट्रैक कर रहा हूँ पिछले। अब गोपाल स्नैक्स का जो अवेयरनेस है लोगों के अंदर वो इंक्रीज होने लगा है। मैंने मेरे कुछ खुद के आसपास की जो शॉप्स है उसके अंदर मैंने देखा है कि शॉपकीपर जो है वो चाह रहे हैं कि वो गोपाल स्नैक्स का प्रोडक्ट है वो सेल करे। अब हो सकता है कि उन्हें जो मार्जिन है इस केस में वो ज़्यादा हो या फिर कंपनी जो है वो खुद पुश कर रही होगी, बट मैंने चेक किया है कि शॉपकीपर चाहते हैं कि गोपाल स्नैक्स के जो प्रोडक्ट है वो सेल हो। मुझे तो मार्जिन वाला ही पॉइंट ज़्यादा एक्सेप्टेबल लग रहा है, मुझे नहीं लगता कि बिना मार्जिन के कोई शॉपकीपर कोई प्रोडक्ट जो है इतना डेस्परेटली सेल करना चाहेगा। बट गोपाल स्नैक्स की बात करें तो आसपास की शॉप्स में जो है ये प्रोडक्ट जो है वो देखने मिल रहे हैं, इसके वेफर्स जो है वो देखने मिल रहे हैं। और उसी तरीके से आप अगर आप देखोगे तो इसके वेफर सेगमेंट के अंदर इसकी जो रेवेन्यू ग्रोथ है वो मैक्सिमम है, 46% के आसपास है। इसका जो दूसरा सेगमेंट है वो गाठिया वाला सेगमेंट है। अब गोपाल स्नैक जो है दो बिजनेस के अंदर है, इनके दो मेन टाइप के बिजनेस है। एक है इनका वेफर्स वाला बिजनेस, जो चिप्स आप खाते हो, लेस के चिप्स, कुरकुरे के चिप्स वगैरह जो आप खाते हो वो वेफर्स वाला सेगमेंट है। और दूसरा जो है वो गाठिया वाला सेगमेंट है। इंडिया के अंदर गोपाल स्नैक्स जो है वो नंबर वन प्रोड्यूसर है ऑफ द गाठिया। अगर आप गोपाल स्नैक्स के रेवेन्यूज देखोगे तो अगर क्यू टू की बात करें रिजल्ट्स की तो 12.6% ईयर ऑन ईयर का ग्रोथ देखने मिला है। अब इतनी छोटी कंपनी है, इतना छोटा बेस है कंपनी का, तो ऑब्वियसली मैं इस कंपनी से थोड़ा बेटर एक्सपेक्ट कर रहा हूँ, बट स्टिल 12.6% का ईयर ऑन ईयर ग्रोथ मुझे अट्रैक्टिव नहीं लगा। फिर इसका अगर प्रॉफिट देखोगे, प्रॉफिट मार्जिन के अंदर हमें 13.5% का जो है ईयर ऑन ईयर देखने मिला है ग्रॉस प्रॉफिट मार्जिन के अंदर, ग्रॉस प्रॉफिट के अंदर मार्जिन 29% के आसपास है। और पीएटी अगर आप देखोगे प्रॉफिट आफ्टर टैक्स तो 6.2% का इंक्रीज देखने मिला है ईयर ऑन ईयर। अब ऑपरेटिंग लेवरेज तो घंटा मिलेगा इस कंपनी को, कुछ नहीं मिल रहा है। वही मैंने बताया कि मैक्सिमम जो ग्रोथ है इनकी वेफर्स वाले सेगमेंट से आ रही है। और इनके दो टाइप के सेगमेंट्स है, एक है फोकस मार्केट और दूसरा है अदर स्टेट्स वाला मार्केट। तो अदर स्टेट्स वाले मार्केट में जो है 93.4% की जो है ईयर ऑन ईयर ग्रोथ देखने मिली है और फोकस मार्केट के अंदर सिर्फ 28.4% का जो है वो ग्रोथ देखने मिला है। इसका मतलब यह है कि अदर स्टेट्स के अंदर गोपाल स्नैक्स के जो प्रोडक्ट्स है वो ज़्यादा बिक रहे हैं। फिर उसके बाद अगर आप देखोगे तो गोपाल स्नैक्स जो है इनके मैक्सिमम रेवेन्यू जैसे कि मैंने आपको बताया कि गाठिया से भी आ रहे हैं, नमकीन से भी आ रहे हैं और फिर वेफर्स से कुछ आ रहे हैं। बाकी इनके कुछ नए नए सेगमेंट्स भी हैं, नए नए प्रोडक्ट्स भी हैं जो इन्होंने अभी अभी लॉन्च किए, जैसे कि पापड़, बेसन, स्पाइसेस और कुछ दूसरे प्रोडक्ट्स जिनके के रेवेन्यू जो है वो इतने ज़्यादा नहीं आते। स्नैकिंग कंपनी है, इंडियन स्नैकिंग कंपनी, तो ऑब्वियसली इसका जो अगर आप देखोगे तो इतना ज़्यादा प्रेजेंस नहीं है। मैक्सिमम इनका जो प्रेजेंस है वो गुजरात के अंदर है और इनकी कुछ तीन फैसिलिटीज़ है अगर आप देखोगे तो, एक राजकोट के अंदर है, एक मोडासा के अंदर है और दूसरी तीसरी जो है वो नागपुर के अंदर है। ऐसे तो कंपनी जो है अपने मार्केटिंग के ऊपर भी स्पेंड कर रही है, जितना मैंने देखा अच्छा खासा स्पेंड कर रही है कंपनी।
इनका कॉन कॉल अभी आने वाला है, रिसेंट वाला जो कॉन कॉल है इनका हुआ नहीं है अब तक अक्टूबर का, तो वो कॉन कॉल भी पढ़ना है मुझे। कंपनी जो है अपने ट्रेड चैनल्स वगैरह भी एक्सपांड करते जा रही है। अब ये ब्लिंकिट पे भी, बिग बास्केट पे भी लेके आ गई है, ब्लिंकिट पे भी लेके आई है, जेप्टो को भी अवेलेबल करवा रही है खुद को। और इसके साथ साथ मॉडर्न ट्रेड चैनल्स जैसे कि आपके डीमार्ट और रिलायंस रिटेल के यहाँ भी हमें देखने मिल रहे हैं इनके चिप्स। जैसे कि मैंने आपको बोला कि कंपनी ने जो है अपना डिस्ट्रीब्यूशन इंप्रूव कर दिया, कंपनी जो है अपना डिस्ट्रीब्यूशन इंप्रूव करने पर फोकस कर रही है ना, इसकी वजह से इसके जो प्रोडक्ट्स है उसके अंदर हमें इंक्रीज देखने मिला है सेलिंग के अंदर। अगर आप इसके ज्योग्राफी वाइज देखोगे तो कोर मार्केट जो है 70.9% के आसपास है और फोकस मार्केट से जो है वो 24.7% का जो है वो रेवेन्यूज़ आ रहा है, 4.2% का जो है वो अदर मार्केट से आ रहा है। और सेगमेंट की बात करें तो ये उन्होंने सेगमेंट रेवेन्यूज तो दिया ही है, जैसे कि मैंने आपको पहले ही बताया कि अभी मुझे ऐसे पर्सनली लगता है कि इनका जो सबसे बेस्ट परफॉर्मिंग सेगमेंट है जो कि नंबर्स बताता है वो है वेफर्स वाला सेगमेंट। और आगे जाके वेफर्स का जो शेयर है इनके रेवेन्यूज़ के अंदर वो और थोड़ा हमें जो है वो अच्छा खासा इंक्रीज देखने मिल सकता है उसमें। और इनका मैक्सिमम अगर आप प्राइस पॉइंट देखोगे जिस पे से मैक्सिमम रेवेन्यूज़ आते हैं तो वो है फाइव रुपीज़ वाला प्राइस पॉइंट, 65.7% से जो है फाइव रुपीज़ वाले प्राइस पॉइंट से ही जो है इनके रेवेन्यूज़ आते हैं। और फिर उसके बाद 10% है और 10% के ऊपर तो कुछ 15.2% ये ज़्यादा नहीं है। अब एक और चीज़, मुझे एक और चीज़ आपके सामने हाईलाइट करनी है कि ये कंपनी के जो प्रॉफिट मार्जिन है अगर आप देखोगे तो बड़े अच्छे खासे फ्लक्चुएटिंग मार्जिन है इनके, किसी टाइम 10%, किसी टाइम 5%, किसी टाइम 7। तो ये क्यों हो रहा है? क्योंकि इसके जो रॉ मटेरियल के प्राइजेस है वो बड़े फ्लक्चुएटिंग है। अगर आप देखोगे तो उड़द मोगर का जो प्राइस है वो उसके अंदर हमें इंक्रीज देखने मिला है थोड़े बहुत। अब ये रॉ मटेरियल के प्राइसेस पे डिपेंड करता है। मुझे नहीं लगता कंपनी जो है बड़ी छोटी कंपनी है, छोटे स्केल पे है, तो मुझे ऐसे नहीं लगता कि ये जो कंपनी है वो हेज करती है। कॉन कॉल के अंदर भी अब तक कंपनी ने जो है मेंशन नहीं किया है। और अब हर आपके कमोडिटी पे हेजिंग अवेलेबल है नहीं है, अब मोस्टली तो होना चाहिए ऐसे तो। एमसीएक्स पे आजकल एल्यूमिनियम के भी कॉन्ट्रैक्ट्स अवेलेबल है, प्लास्टिक के भी कॉन्ट्रैक्ट्स अवेलेबल हो चुके हैं जो कि ग्रेविटा कर रही है। तो मुझे ऐसा लगता है होने तो चाहिए कॉन्ट्रैक्ट्स, बट कंपनी जो है अब तक तो हेज नहीं कर रही है। तो जैसे इनके रॉ मटेरियल के जो प्राइजेस है वो फ्लक्चुएट होना स्टार्ट हो जाते हैं तो कंपनी के मार्जिन्स वगैरह है वो भी ऑटोमेटिक फ्लक्चुएट वगैरह होना जो है वो स्टार्ट कर देते हैं। तो इसलिए हमें कंपनी के मार्जिन्स के अंदर जो है वो चेंजेस देखने मिल रहे हैं। फिर उसके बाद बात करें तो कंपनी के आरओई के अंदर हमें फॉल देखने मिल रहा है। अब आरओई के अंदर फॉल हमें ये रीज़न की वजह से भी देखने मिल सकता है कि भाई इस कंपनी जो है ये डेट रिड्यूस कर रही है, तो उसके अंदर उसकी वजह से आरओई का जो फॉल है वो देखने मिल रहा है। लेकिन मैं बोलता हूँ कि नई कंपनी के अंदर जो मेन आरओई का फॉल है वो आपको सेल्स की वजह से देखने मिल रहा है। सेल्स जो है इस कंपनी के वो रिड्यूस होते जा रहे हैं, जिसकी वजह से इसका एसेट टर्नओवर भी रिड्यूस होते जा रहा है। तो इसके लिए आप बोल सकते हो कि आरओई के अंदर हमें फॉल देखने मिल रहा है। और जैसे कि आपको पता है कि मैं तो है आरओई का डायरेक्शन ट्रैक करता हूँ, मैं कोई स्टैटिक नंबर नहीं देखता हूँ, और डायरेक्शन के अंदर जो है हमें फॉल देखने मिला है। अब गोपाल स्नैक्स की बात करें तो अब ये जो कंपनी है 56 के पी पे ट्रेड कर रही है, सेल्स ग्रो कर रही है 12% के आसपास। तो मुझे ऐसी कंपनी जो है बिल्कुल इरिटेटिंग सी लगती है, मुझे अट्रैक्टिव नहीं लगती है, क्योंकि भाई कंपनी ग्रो ही नहीं कर रही है और ऑब्वियसली आपकी कंपनी छोटी है, छोटे स्केल पे रेवेन्यूज़ है इनके, तो मैं चाहूँगा कि आपकी कंपनी फास्ट से फास्ट ग्रो हो। बट ऐसी कंपनीज थोड़ा इरिटेट कर देती है। बट ऐसा नहीं है कि ऐसी कंपनीज अच्छी परफॉर्म नहीं करती है, जैसे कि वी टू रिटेल भी अभी लॉस से प्रॉफिट में चले गए और ग्रोथ रेट भी बड़ा फास्ट इंक्रीज कर रही है।
तो इसलिए मैं जो है कंपनीज़ को कॉन्स्टेंटली ट्रैक करता रहता हूँ, अपने वॉच लिस्ट में रखता हूँ, इनको क्वार्टरली ट्रैक करता हूँ और फिर उसके बाद जब कंपनी जो है बेटर परफॉर्म करती है तब उसके अंदर कैपिटल एलोकेट करना मुझे पर्सनली सही लगता है। तो इस वीडियो को बस इतना ही रखेंगे। दो कंपनीज़ का हमने डिस्कशन किया, पहली है HDFC AMC और दूसरी जो है वो Gopal Snacks. तो that's it, thank you for watching. और अब Q2 सीजन चल रहा है, नए नए कंपनीज़ के जो रिजल्ट्स है वो आ रहे हैं। मैं नई कंपनीज भी कवर कर रहा हूँ ये क्वार्टर के अंदर, रिजल्ट्स को भी ट्रैक कर रहा हूँ, रिजल्ट्स के ऊपर भी वीडियो बना रहा हूँ और नई कंपनीज जो है वो भी कवर करते जा रहा हूँ। तो चैनल को जो है सब्सक्राइब करके रखना, वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर देना और आपके जो स्टॉक मार्केट बडीज़ है जो कि चाहते हैं स्टॉक मार्केट के बारे में सचमुच सीखना, तो उन्हें जो है ये वीडियो शेयर कर देना। That's it, thank you for watching.